bleach के यूज़ से स्किन पे ग्लो आता है, skin clean, clear and tanning free हो जाती है। ये हमारी स्किन पे जो unwanted hair होते हैं उसे कलर करने का काम करते हैं और मैन वुमेन सभी इसका यूज़ करते हैं। इसका यूज़ करना तो ठीक है, बट इसके यूज़ करने के बाद में आपको कुछ बातों का ध्यान भी रखना होता है। अगर आप उन बातों का ध्यान नहीं रखोगे तो आपको bleach के इफ़ेक्ट्स भी कम मिलेंगे एंड आपको इसके साइड इफ़ेक्ट्स भी हो सकते हैं। तो आज मैं आपके साथ में उन्हीं कुछ पॉइंट्स को शेयर करने वाली हूँ। तो hello friends, welcome back to my channel Rj beauty and lifestyle. तो आज हम बात करने वाले हैं कि हमें bleach करने के बाद में किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, क्या क्या नहीं करना चाहिए। तो आज वही सब कुछ मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो वीडियो को ज़रूर देखना, आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। अगर आपने वीडियो को बिल्कुल स्किप कर दी तो आप बाद में पछताओगे कि काश ये वीडियो हमने पहले देख ली होती, क्योंकि इसमें मैं आपको बहुत सारी हेल्पफुल टिप्स भी देने वाली हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करते हैं। bleach से हमारी स्किन का जो टोन होता है वो लाइट हो जाता है और ये हमारे फेस के जो unwanted हेयर्स होते हैं उसे भी कलर कर देते हैं, जिससे कि हमारे हेयर्स हाइड हो जाते हैं, स्किन कलर के हो जाते हैं और वो दिखाई नहीं देते हैं। मैन वुमेन सभी इसका यूज़ करते हैं और मंथली स्किन केयर रूटीन में भी इसे इंक्लूड करते हैं ताकि उनका फेस नेचुरली ग्लो करता रहे। लेकिन मैं आपको बता देती हूँ कि ये एक केमिकल प्रोडक्ट है, इसमें केमिकल होता है जिससे कि कई बार साइड इफ़ेक्ट्स भी हो जाते हैं। कई बार ऐसा होता है कि जब bleach करने के बाद में उसका इफ़ेक्ट हमारे चेहरे पर नहीं आता है और हमें उसके साइड इफ़ेक्ट्स भी हो जाते हैं, जैसे कि स्किन पर रेडनेस होना, खुजली होना, ये सब कुछ हो जाता है bleach के बाद में। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हम bleach करने के बाद में कुछ गलतियां कर देते हैं, जिसकी वजह से हमें इन सभी प्रॉब्लम्स को फेस करना पड़ता है। तो अब मैं आपको बताती हूँ कि ऐसी क्या गलतियाँ होती है जो हम करते हैं। मिस्टेक नंबर 1, धूप में जाने से बचें। bleach करने के बाद में हमें धूप में जाने की गलती बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए। इससे हमारी स्किन पर रेडनेस हो सकती है, रैशेस हो सकते हैं और हमें इस तरह की प्रॉब्लम्स को फेस करना पड़ सकता है। यही नहीं, इससे हमारे स्किन पे सनबर्न की प्रॉब्लम भी हो सकती है। इसलिए अच्छा है कि bleach करने के बाद में आप बिल्कुल भी धूप में नहीं जाएं। और आप अगर धूप में चले जाते हो ना bleach करने के बाद में, तो आपको इसके इफ़ेक्ट्स भी कम देखने को मिलते हैं। तो इसलिए आप जितना हो सके bleach करने के बाद में धूप में जाना अवॉइड करें। आप कुछ घंटों के बाद में बाहर जा सकती हैं, बट इंस्टेंटली bleach करने के बाद में आपको धूप में नहीं जाना चाहिए। और फिर भी अगर बहुत ज़्यादा ज़रूरी है तो आपको अपने फेस को अच्छे से कवर करके फिर ही बाहर जाना चाहिए और सनस्क्रीन ज़रूर अप्लाई करनी है। सेकंड मिस्टेक है फेस वॉश का यूज़। bleach करने के बिल्कुल इमीडिएटली बाद में आपको फेस वॉश करना ही नहीं है, आपको फेस वॉश यूज़ ही नहीं करना होता है। एटलीस्ट bleach करने के बाद में आपको 7 to 8 hours तक अपने फेस को वॉश नहीं करना होता है। और आपको हमेशा bleach हटाने के लिए भी ठंडे पानी का यूज़ करना चाहिए। गर्म पानी से आपको स्किन पर रैशेज़ हो सकते हैं, स्किन रेडनेस हो सकती है। इसलिए अगर आप ठंडे पानी का यूज़ करोगे तो आपको इस तरह की कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। मिस्टेक नंबर 3, bleach लगाने के बाद में स्क्रब करना। हम हमारी स्किन से डेड स्किन हटाने के लिए, ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स हटाने के लिए स्क्रब का यूज़ करते हैं और स्क्रब हमारे वीकली स्किन केयर रूटीन का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप होता है। आपको कभी भी स्क्रब अपने फेस पे bleach करने के बाद में नहीं करना चाहिए। स्क्रब अगर आप करना चाहती हो तो आपको अपने फेस पे स्क्रब bleach करने से पहले करना चाहिए। बट मैं तो आपको यही कहूँगी कि अगर आप bleach कर रहे हो तो आप उस दिन स्क्रब को अवॉइड कर दें आपको ये। बट अगर आपको फिर भी करना है तो आप उसे bleach करने से पहले कर सकती हो, क्योंकि bleach करने के बाद में अगर आप स्क्रब करोगे तो आपकी स्किन bleach करने के बाद में बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट सपल हो जाती है। एंड आप bleach करने के बाद में अगर स्क्रब करोगे ना तो उससे आपकी स्किन में जलन हो सकती है, आपको इचिंग हो सकती है, आपकी स्किन पर रेडनेस और रैशेज़ हो सकते हैं और आपकी स्किन और भी ज़्यादा ड्राई हो सकती है। आपको बिल्कुल माइल्ड स्क्रब यूज़ करना है और बहुत ही हल्के हाथों से आपको स्क्रब को करना है। मिस्टेक नंबर 4, थ्रेडिंग करवाना। आपको अगर थ्रेडिंग करवानी है तो आप ट्राई करें कि आप bleach करने से पहले थ्रेडिंग नहीं करवाएं और ना ही आपको bleach करने के बाद में करवानी है, क्योंकि जिनकी स्किन सेंसिटिव होती है ना उन्हें इससे बहुत ज़्यादा जलन हो सकती है, स्किन पे पिंपल्स दाने हो सकते हैं, बहुत सी बार स्किन पे स्वेलिंग भी आ जाती है, स्किन में रेडनेस हो जाती है। ऐसे में अगर आप थ्रेडिंग करवाना चाहते हो तो आपको bleach करवाने से 1 घंटे पहले करवानी है या फिर कुछ देर बाद में करवानी है। बट जैसे कि आपने अगर थ्रेडिंग करवाई है और उसके बाद में अगर आप वहाँ पर bleach लगाओगे तो आपको बहुत ज़्यादा जलन होगी, जिससे कि आप बिल्कुल भी सहन नहीं कर पाओगे। एंड अगर आप bleach करने के बाद में भी लगाओगे ना तो आपको थ्रेडिंग करते वक्त वहाँ पर बहुत ज़्यादा जलन होगी। इसलिए ट्राई करें कि bleach करने के पहले और बाद में थ्रेडिंग में थोड़ा गैप ज़रूर हो। नेक्स्ट मिस्टेक है फेस पैक अप्लाई करना। bleach करने के बाद में बहुत सी बार स्किन में जलन होती है, इचिंग होती है और इन सब से बचने के लिए हम क्या करते हैं, हमारे फेस पे फेस पैक लगा देते हैं। और फेस पैक में कुछ ऐसे इंग्रेडिएंट्स होते हैं जिससे कि हमारे स्किन में कूलिंग इफेक्ट आता है। बट बहुत से फेस पैक ऐसे होते हैं जिसमें कुछ ऐसे इंग्रेडिएंट्स होते हैं जो कि हमारी स्किन पे इरिटेशन कर देते हैं, स्किन पे इचिंग होती है, कई बार स्वेलिंग भी हो जाती है और रेडनेस भी हो जाती है। आप होममेड फेस पैक लगा लेते हो, जैसे कि आप नींबू, कर्ड, विनेगर, इस तरह के फेस पैक आप अपने फेस पे लगा देते हो। अगर आपने bleach करने के बाद में इस तरह के किसी भी फेस पैक का आपने अपने फेस पे यूज़ किया तो इससे आपको अपने फेस पे बहुत सारी स्किन प्रॉब्लम्स हो सकती है, स्किन में रेडनेस हो सकती है, पिंपल्स हो सकते हैं, रेड पैचेस बन सकते हैं। तो इसलिए इस तरह का कोई भी फेस पैक आपको अपने फेस पे यूज़ नहीं करना है।
आप अगर अपने फेस पे कुछ लगाना चाहते हो कूलिंग इफेक्ट देने के लिए तो आप एलोवेरा जेल यूज़ कर सकते हो या फिर आइस क्यूब लगा सकते हो, बट आपको किसी भी तरह का फेस पैक अपने फेस पे नहीं अप्लाई करना चाहिए जो कि आपकी स्किन के लिए हार्मफुल हो।
हो।
तो इन सब बातों का ध्यान अगर आप रखोगे तो आप bleach के बहुत से साइड इफ़ेक्ट से बच सकते हो, आपको bleach के बेहतर रिजल्ट मिलेंगे, आपको इसका बहुत अच्छा इफ़ेक्ट मिलेगा। तो बस bleach करना हमारी स्किन के लिए सेफ़ होता है, बट हमें कुछ बातों का ध्यान रखना होता है। अगर इन बातों को हम ध्यान में रखेंगे तो हमें bleach से कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो अगर हेल्पफुल रही हो तो प्लीज़ वीडियो को ज़रूर लाइक करना और इसी तरह के हेल्पफुल वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना।